जो पुलारी करते हैं कि लुए खुनारे में विए खुशित जी जो मारे आशी के इंदर लगातार थायती शबस्टागा लेकर चैर्टिन एंसन पर रहे तेट कर दोस्तों आपके लिए बड़ी खबर है खबर क्या है मैं आपको बताता हूं एंजी नूज की खास टीम पहुंती है नर्वाना का जो सेक्टरेट है वहाँ एडियम दफ्तर के बाहर धरना शुरू कर दिया है किसानों ने पूरी बात जानेंगे क्यों धरना शुरू किया गया है और इसमें असोक नैंजी है जो भाई दणोदा से है उन्होंने यहाँ पर अंसंस रू किया है और यह किस बात को लेकर बात करेंगे पिलाल मैं एक बता देता हूं जो यहाँ पर किसान पहुंचे हुए हैं उसको लेकर किसान है वह बहुत ज़्यादा दुखी हो चुकी है अब परदान जी से बात करते हैं खटकर टोल पलाजा से जिस परकार से गहों की बिजाई होती है वैसे डीएपी की भी मांग बढ़ती रहती है तो सरकार की तरफ से बादे किया जा रहा है कि डीएपी काफी संक्या में किसानों के पास पहुंच रहा है लेकिन जब बात करें सरकारी केंदरों की वहां पर डीएपी नहीं है किसान बहुत ज़्यादा दुखी हो चुका है सरकार करी किसानों को तो 21 वह कटा दे रहे हैं उसका बादना बीज लगा जेते हैं दो आई लगा देते हैं तो इस करके हम नाज ये असोग नायन को भूखरतार पर बेठा यू भाई जब तक किसानों के पास खाद की पूरती पूरी नहीं होगी जब तक यू अनसन पर रहेगा देखिए यह सबसे बड़ा तो पोलिशी मैटर आगर मापको जानकारी के लिए बता दू हर्याना प्रदेश की चर्चा करें पूरे देश की चर्था अगर सबसे ज्यादा डियापी करको सप्लाई करती है आज हर्याना सरकार का कोटा इपको कटा दिया गया है और प्राइवे प्राइवेट सेक्टर की सब्सीडी 400 रुपे देड़ी सरकार ने वह कंपनियों को अब तक बेजिनी सरकार साफ ड्रामा कर रही है सरकार किसानों को प्रेशान करना चाहती है और जो थोड़ा-बोदा आया है उसकी कड़ा बजारी की जारी है जिसे क्रेशान बहुत बरके बेच्चा जारा हम प्रसासन से मांग करते हैं कि ऐसे लोगों को भी तुनत पकड़ा जाए ताकि किसान के साथ दोखा ना हो मैयर टोल पलाजा से सुबेदार रणवीर सिंग जी पहुंचे है मैयर टोल पलाजा और इनकी टीम के साथ जासोग जी ने हर किसान की जो सम इसका पूरा पूरा परभाव पड़ेगा क्यों पड़ेगा आके खाली बोलते हैं कि बिना रोय तो महां भी बच्चे को दूद नहीं पिलाती है ठीक है और अभी जो है सरकार इतनी निकम्मी और इतनी गिनोनी है कि इन्हों ने यह खाद के उपर इतना पर्तिबंद लगा आधिया जो नहीं भेज रहे हैं और भेज भी रहे हैं तो व्यापारियों के जा गोदामों में बरा बढ़ा है जब तक वो गदामों से नही निकलेगा इसकी पूर्ती नहीं होगी और खाद की कमी नहीं आज के टाइम पर हांसी भी जूई हमारे बाई कुलदीप ने जो है अपने अगरिकल्चर के SDO और पुलिस परसाशन और SDM की टीम उनको साथ लेके छापे मारे और जो काभी मातरा में गोदाम में से अपने DAP निकाड़ा गया और किसानों को इश्यू करवाया गया उसके बाद एक ट्रेन अपने इशार में आई रैक लगा और 80,000 कट्टे उपलब्त कराए गए जब तक कोई भी आवाज नहीं उठाएंगे तब तक ये किसानों के प्रती सरकार की ऐसी गिनोनी अरकत है ये हर कदम पर मारना चाहती है और मार भी रही है किसान कैसे मजबूर हो अपने घूटने टेके लेकिन किसान में इतनी हिम्मत है इतना जोष है कि ये घुटने टेकने वाले नहीं है ये सरकार के घुटने टिकवा के रहेंगे और खात भी उपलब्त कराएंगे इसलिए भाई को बहुत हाबार परकट करते हैं जो असोक नहीं जी यहां बैठे हैं इसका बहुत बहुत धन्यवाद ठीक है तो भाई वीडियो को जुरूर शेयर कर देना यह जो भाई बैठा है यह किसी एक के लिए नहीं है अनाज सब खाते हैं और अनाज में जो जूरत पड़ती है सामगरी की तो उसके लिए अंसन किया गया डिये पिखाद के लिए तो असोक नहीं से भी बात करेंगे वही किन मशकार तो आपने शुरू कर दिया तो क्यों शुरू कि आप नहीं देखिए पूरे हर्याना या पूरे भारत की बात करें पूरे भारत में डिएपी कमी है और कमी क्यों है मोटी सरकार यह चाहरे कि सान अपनी जिमीन से तंग आकर जिमीन बेच दे और अड़ा निवान अब दिल्ली की बात करें जैसे सरकार कह रही है जिंद कि संगों ने रास्ता रोका है तो अब जैसे सरकार की त emerging and greencar campaign Latam वहां पर दिल्ली जाने के लिए बेटे दिल्ली जाएंगा अच्छा मैं एक और भास बात पूछना चाहूंगा एलनाबाद में खास चुना हुआ है और परतासी कड़ी टककर में दे क्या लगता है हुआपर किसानों को परवाऊ देखने को मिलेगा देखिए किसानों परवाऊ घुन परवाऊ परीदेगी और भाहं पर हा रहेगी ठीक है वाई सब्सक्राइब तो दे सकते हैं एलनाबाद को जो चुना हुआ बड़ी वहां पर जबरदस्त करूई है और जबरदस्त वहां पर मुकाबला हुआ है और मैं बता देता हूं वहां पर जिस बरकार से किसानों ने विरोध किया है जेजेपी और बीजेपी पार्टी का कहीं ना कहीं वह असर एल अंसन शुरू किया है धन्यवाद वंदे मातम जाहीं जैवार